जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं global conflict. दोस्तों, अब तक आप लोगों को पता चल गया होगा कि इसराइल द्वारा क्या कारनामा किया गया, पर इस कारनामा के बाद भारत के लिए भी एक बहुत बड़ा गोल्डन अपॉर्चुनिटी सामने खुल के आ रहा है और चाइना को भी अब इसके बाद अपने सिक्योरिटी को लेकर हजार बार सोचना पड़ेगा। दोस्तों, इसराइल द्वारा ईरान के ऊपर हमला करने के लिए F thirty five fighter aircraft का इस्तेमाल किया गया और अब इसके बाद India को भी एफ थर्टी फाइव की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि इससे India आसानी से चाइना को काउंटर कर पाएगा। दोस्तों, इसराइल और ईरान के बीच में जो भी कुछ हुआ उसके बीच India और चाइना को लेके मैं क्यों जोड़ रहा हूं उसको जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और वीडियो में आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि इससे चाइना के लिए सिक्योरिटी का खतरा क्यों बढ़ चुका है और क्यों India को अब एफ थर्टी फाइव को लेके पॉजिटिवली सोचना चाहिए। दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही है कि अमेरिका द्वारा किस तरीके से भारत को बार बार F thirty five fighter एयरक्राफ्टों का ऑफर किया जा रहा है। अमेरिका चाहता है कि इन एयरक्राफ्टों को भारत खरीदे ताकि अमेरिका का फाइटर एयरक्राफ्ट का बिक्री भी हो और India को भी चाइना के खिलाफ एक मजबूती मिले। पर एफ थर्टी फाइव के फाइटर एयरक्राफ्टों का ऑफर को लेके India जितना इंटरेस्टेड नहीं है उससे ज्यादा घबराया हुआ है चाइना। दोस्तों, जब मई महीने में India और चाइना के बीच में झड़प शुरू हुआ था उस समय न्यूज में एक बार सुनने को आया था कि अमेरिका द्वारा भारत को एक बार फिर से एफ थर्टी फाइव का ऑफर किया गया। उस समय भारत की तरफ से इसे लेकर कोई जवाब तो दिया नहीं गया, लेकिन चाइनीज मीडिया में इसे लेकर बहुत बड़ा हल्ला मचाया गया और भारत और अमेरिका को एक तरीके से धमकाने का कोशिश किया गया और ये जताने का कोशिश किया गया कि भारत को एफ थर्टी फाइव नहीं खरीदना चाहिए क्योंकि इससे रीजनल स्टेबिलिटी खराब होगा। और अब जब इसराइल द्वारा सफलतापूर्वक ईरान के ऊपर एफ थर्टी फाइव का इस्तेमाल किया गया तो एफ थर्टी फाइव का क्रेडिबिलिटी और इसका इस्तेमाल का संभावनाएं काफी गुना बढ़ रहा है, जो चाइना के लिए एक खतरनाक बात है क्योंकि इसे देखते हुए India भी एफ थर्टी फाइव की तरफ जा सकता है। एफ थर्टी फाइव का क्रेडिबिलिटी इतना ज्यादा बढ़ चुका है कि अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियरों में इस्तेमाल होने वाला एफ थर्टी फाइव भी अगर अब चाइना के ऊपर हमला करने का कोशिश भी करे तो इससे चाइना के अंदर अफरा तफरी मच सकता है और अगर कोशिश ना करके खाली चाइना के बॉर्डर के नजदीक उड़ान भी भरे तो चाइनीज एयरफोर्स, आर्मी और नेवी के अंदर एक हलचल मच जाएगा। दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों का जो सबसे बड़ा खासियत है वो है इसका स्टेल्थ फीचर, जिसका प्रूफ ईरान द्वारा दिखाया जा चुका है। दोस्तों, इसराइल द्वारा इन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल करके कई देशों का बॉर्डर को क्रॉस करने के बाद ईरान के अंदर आके हमला करने का मतलब यह है कि इतने सारे देशों के अंदर इस्तेमाल होने वाला रडार में ये पकड़ में ही नहीं आया, जो कि India के लिए भी एक बहुत ही पॉजिटिव बात है, क्योंकि ऐसा अगर सच में हुआ है तो India भी अगर इन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल करके पाकिस्तान के अंदर बालाकोट जैसे एयर स्ट्राइक या फिर चाइनीज ठिकानों के ऊपर हमला करता है तो चाइना को भनक भी नहीं लगेगा कब आके हमला हो गया और किसने ये हमला किया। और दोस्तों, इसके अलावा आप लोगों को ये भी बता दूं कि ईरान के अंदर रशिया के द्वारा ही बनाया हुआ एस थ्री हंड्रेड मिसाइलों का डिप्लॉयमेंट है और उसका ही रडार का इस्तेमाल करके ईरान अपने हवाई सुरक्षा करता है। पर ऐसे सिचुएशन में अगर इजरायली एयरफोर्स के इन एफ थर्टी फाइव के द्वारा एस थ्री हंड्रेड के रडार को चकमा दिया जाना संभव है तो यह आसानी से चाइनीज रडारों को भी चकमा दे सकता है। आप सबको पता ही है कि चाइना द्वारा एस फोर हंड्रेड भी खरीदा गया है और एस फोर हंड्रेड को तिब्बत के नजदीक डिप्लॉय भी किया जा रहा है, लेकिन आपको ये भी पता होगा कि चाइना के इन एस फोर हंड्रेड के पास India द्वारा खरीदे जाने वाला एस फोर हंड्रेड जैसे इतना क्षमता नहीं है और इसके क्षमता को अपग्रेडेड एस थ्री के साथ कंपेयर किया जा सकता है। मतलब अगर इंडिया अमेरिका से F-35 जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदता है तो ये आसानी से चाइनीज रडारों को चकमा दे के चाइना के अंदर तक जाके हमला करके आ सकता है। दोस्तों, मैं कभी भी किसी फाइटर एयरक्राफ्ट को सपोर्ट करके नहीं बोलता हूँ कि इंडिया को ये खरीदना चाहिए। मेरा हमेशा से ही ये कहना होता है कि इंडियन एयरफोर्स द्वारा जिन एयरक्राफ्ट को सबसे बेहतरीन माना जाता है, उन्हें ही चुना जाए और इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में शामिल किया जाए। पर ऐसे सिचुएशन में जब F-35 फाइटर एयरक्राफ्टों के द्वारा इतना बड़ा कारनामा किया गया है और चाइना जिन एयरक्राफ्टों से इतना ज़्यादा डरता है तो इंडिया को इस एयरक्राफ्ट के बारे में भी सोचना चाहिए। और अगर एयरफोर्स की तरफ़ से इन एयरक्राफ्टों को एक पॉजिटिव एयरक्राफ्ट के तहत माना जाता है तो गवर्नमेंट को अमेरिका के साथ एक हार्ड नेगोशिएशन करके अपने शर्तों को मना के अमेरिका से इन एयरक्राफ्टों को हासिल करना चाहिए। दोस्तों इसराइल के द्वारा ईरान के ऊपर स्ट्राइक चाइना के लिए भी एक बहुत बड़ा झटका है, क्योंकि चाइना ईरान का इस्तेमाल अमेरिका के खिलाफ भी कर रहा था। हाल ही के दिनों में चाइना के ही भड़कावे में आके कुछ देशों के द्वारा अमेरिका और भारत के खिलाफ महाज खोला गया था। इन देशों में पाकिस्तान, ईरान और नेपाल जैसे देश प्रमुख थे, जबकि इसराइल द्वारा अब ईरान को पूरा पूरी खामोश कर दिया गया और ईरान के तरफ़ से जो आए दिन अपने परमाणु हथियारों का धमकी दिया जाता था, वो भी अब ईरान नहीं दे पाएगा। कुछ लोगों का तो ये भी मानना है कि ईरान का जो परमाणु हथियारों का टेक्नोलॉजी है, उसे भी चाइना के मदद से ही बनाया गया है और चाइना ही वो देश है जो ईरान के परमाणु हथियारों को विकसित करने में मदद कर रहा था। चाइना डायरेक्टली इस मदद में तो इन्वॉल्व नहीं था, लेकिन माना जाता है कि चाइना के कहावे पे ही पाकिस्तान द्वारा ईरान को भरपूर तरीके से मदद किया जा रहा था। और ऐसे सिचुएशन में अगर ईरान का ये क्षमता खत्म हो जाता है तो अमेरिका को प्रेशर क्रिएट करने का जो चाइना का टूल था, वो भी खत्म हो जाएगा। अमेरिका को पैसिफिक ओशन के अंदर प्रेशर क्रिएट करने के लिए ईरान द्वारा जिस तरीके से नॉर्थ कोरिया को डेवलप किया गया था, उसी तरीके से मिडिल ईस्ट के अंदर प्रेशर क्रिएट करने के लिए ईरान का इस्तेमाल भरपूर तरीके से करने का भी इरादा रखा जा रहा था। पर अब चाइना का ये मंसूबा भी फेल हो गया, लेकिन मंसूबा फेल होने के साथ साथ चाइना के ऊपर खतरा भी चारों तरफ़ से उमड़ के आगे आ रहा है। दोस्तों, आप सब लोग जानते ही होंगे कि चाइना के कुछ पड़ोसी देशों के अंदर अमेरिका का F thirty five fighter aircraft operate भी करता है और अमेरिका के लॉकहीड मार्टिन कंपनियों से इन देशों के द्वारा एफ़ थर्टी फाइव को बड़े मात्रा में खरीदा भी गया है। इन देशों में जापान और साउथ कोरिया प्रमुख है, जबकि अमेरिका द्वारा अपने एयरक्राफ्ट कैरियरों में भी एफ़ थर्टी फाइव को डिप्लॉय करके साउथ चाइना सी के नज़दीक तैनात भी किया गया है। तो इससे आप लोग समझ सकते होंगे कि किस तरीके से चाइना को एफ़ थर्टी फाइव एयरक्राफ्ट द्वारा घेरा जा चुका है और अगर ऐसे सिचुएशन में भारत की तरफ़ से भी एफ़ थर्टी फाइव खरीदा जाता है तो ये चाइना के लिए चारों तरफ़ से घेर के मौत के कुएँ के अंदर जाने वाला एक सबक हो सकेगा। और इसीलिए मेरा मानना यह है कि अगर इंडियन एयरफोर्स के तरफ़ से कोई फॉरेन कंपनी के फाइटर एयरक्राफ्ट खरीदने के लिए आगे बढ़ा जाता है तो एफ़ थर्टी फाइव को ज़रूर एक मौका देना चाहिए, चाहे वो M M R C two point zero tender के तहत हो या फिर कुछ नया एडिशनल टेंडर के तहत हो। इंडिया को अमेरिका के साथ कुछ एफ़ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों को लेके बातचीत आगे बढ़ाना चाहिए और एक पॉजिटिव नेगोशिएशन के साथ इंडिया को अपने बेड़े में एफ़ थर्टी फाइव जैसे एडवांस फाइटर एयरक्राफ्टों को शामिल करने के लिए सोच विचार भी रखना चाहिए। तो दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि ईरान के एफ़ थर्टी फाइव का जो कारनामा हाल ही में दिखाया गया है, उसके बाद भारत को एफ़ थर्टी फाइव के लिए कितना हद तक आगे बढ़ना चाहिए, कमेंट करके ज़रूर बताइए। साथ ही साथ अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्रिप्शन बटन के साइड में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।